So Hello Friends, स्वागत आपका एक नए वीडियो में आये जानते हैं आज के मुखे समाचार बने रहीएगा आप हमारे साथ आवाज के उजना का लाप मिलने वाला है रासनकार धर्को को क्या फायदा मिलेगा और साथ ही हर जिले में सरकार क्या करने वाली है जिससे 10 करोन निवेस हो र गया है इन रास्तों पे आप जाने से बचिएगा और साथ ही कई सारे और अपडेट है मौसम को लेकर नहीं जानकारी है गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में भी जानेंगे वही बिग बॉस ओर टीटी के विजेता और साथ ही यूट्यूब के इंफ्लुएंसर एल्विस 15 सुरुपए देगी सरकार जी हां अगर आप भी दिव्यांग योजना के लाभारती हैं तो आपको हर महीने 15 सुरुपए मिलेगा और ये शुरुवात हो जाएगी और अप्रैल महीने से आपको 45 सुरुपए मिलेगा जनूरी फरोई मार्च की रासी जो है उकल 45 सुरुपए मिलेगी वृद्धा विद्वार निरासित महिलाओ को एक एक हजार रुपए की रासी मिलेगी जिया दोस्तों विदान सवचुनॉमी यूपी ने ये ऐलान किया था उसके बाद बजट पे भी ऐलान हो गया है अब इस पर मुहर लग गई है बजट भी पेस कर दिया गया है अब आपको अप्रेल तक ये पैसा मिलेगा कुल 45 सो मिलेगा जनुरी फर्वरी मार्च का दिया जाएगा दोस्तों आपके दादे जो रिपोर्ट में जानकारी आती है विल्कुल वही सेयर किया जाता है इसमें कुछ भी बढ़ा चड़ा कर नहीं बताया जाता इस बात पर आप ध्यान दिजेगा कि EKYC बहर्ट जरूरी है उन्हीं लोगों को ही पैसा मिलेगा जोन्होंने EKYC कराई है जीनका E सत्यापन हुआ है वही किसानों को रोकने के लिए दिल्ली की किले बंदी पुलिस ने किये अभेत्य सुरक्षा इंतजाम तैयारी जाचने सड़क पर उतरे है कमिशनर दोस्तों किसानों के 13 फर्वरी को दिल्ली कूच ऐलान को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने राजधानी की सभी सीमाओ को किले बंदी सुरू करती है जिहां दोस्तों 1444 भी लागू कर दी गई है सभी सीमाओं पर कंक्रीट और बैरिकेटिंग और कंटेनर लगाए गए है पड़ोसी राज़यों में भी सक्ती से मार्च करने वाले दिल्ली आ रहे किसानों को रोकने कले पड़ोसी राज़यों से भी इंतजाम किये गए है अमबाला के पास पंजाब सीमा सील है और ओधक रेट की बोरिया कटीले तार वगेरा लगाए गए है तो मोधी सरकार 500 रुपाय के छूट दे रही है सोना खरीदने पर कहां और कैसे खरीदे इसको जानियेगा जैं दोस्तों 12-16 फरवरी तक गोल्ड बॉन्ड में निवेज कर सकते हैं आप 12-16 फरवरी तक गोल्ड बॉन्ड में निवेज कर सकते हैं आर बियाई ने इसका ECU प्राइस 6,233 रुपाय प्रतिग्राम तै किया है तो आपको दादे ओनलाइन और ओफलाइन विखरी होगी गोल्ड बॉन्ड में ओफलाइन और ओनलाइन दोनों तरह से आप निवेज कर पाएंगे अगर कोई व्यक्ति ओफलाइन निवेज करना चाहता है तो उसे नामित बैंक साखाओं में जाकर फॉर्म भरना होगा इसके लावा ओनलाइन इवेज में एच्छुक लोगों को भारती रिजर बैंक या पिर अन्य बैंकों की वेबसाइट पर जाकर गोल्ड बॉन्ड की खरीद के लिए आवेदन करना होगा तो दोस्तो यूपी पॉलिस कॉंस्टेवर भरती के एक्जाम सिटी डिटेल आ चुकी है जाकर आप देख भी सकते हैं यूपी पी बीपी डॉट जी ओवी डॉट इन पर जाकर आप देख पाएंगे इसके साथी आई बटन पर क्लिक करके भी आप पर इसके बारे में जानकारी हासिल कर पाएंगे यूपी पॉलिस कॉंस्टेवर भरती के एक्जाम सिटी डिटेल आ चुका है आपका पेपर किस सहर में होगा, 17 तारीक होगा, 18 तारीक होगा, किस सिप्ट में होगा यह सब कुछ आपको एक्जाम सिटी वाले डिटेल में मिलेगी इसके साथी आज एड्मिट कार्ड भी जारी होगा तो दोस्तो यूटीव पर Most Popular Influencer की लिस्ट सामने आ गई है वो अपने चैनल पर रोष्ट करते है फिलाल इंस्टाग्राम पर उन्हें 20 मिलियन से जादा लोग फॉलो करते है दूसरे नमबर पर भूवन बाम है भूवन बाम इन दिनों वेब सेरीज में बिजी है और एक्टिंग में अपना दम दिखा रहे है तीसरे नमबर पर दोस्तों अमेरिकन यूट्यूबर है जिनकी पॉप्लियर्टी भारत में भी बहुत जादा है मिस्टर बीष्ट को इंस्टाग्राम पर 49 मिलियन लोग फॉलो करते है इसके साथ ही यूट्यूबर आसीज चंचलानी चौथे नमबर पर है जिया दोस्तों संदीप माहस्वरी जो की एक मोटिवेस्टनल स्पीकर है वो पांचवे पायदान पर है छटे स्तान पर टेकनिकल गुरुजी यानि की गौरो चौधरी है जो फोर्ब्स इंडिया की 30 लिष्ट में भी रह चुके है एल्विस को आखरी नमबर मिला हुआ है दुरू राटी को लिष्ट में सात्वा नमबर मिला है दुरू यूट्यूब पर सोसल, पॉलिटिक्स और परियावरर संबंदी वीडियो बनाते है और वही पर फुकरा इंसान और अभिसेक मलहान आठ्वे नमबर पर है अब इसे को हाल ही में बिग बॉक्स और टीटी टू में देखा गया था खान जीयस यानि खान सा नवे नमबर पर यूट्यूब पर ऑनलाइन क्लास चलाते हैं और दस्वे नमबर पर यूट्यूबर अल्विस यादों है आप यहाँ पर पूरी पिक्चर देख पाएंगे आजब बॉक्स और पर साहित कपूर रजनी कांथ या फिर रवी तेजा जानिय कलेक्सन की लड़ाई में कौन आगे है दरसल बॉक्स और पर लंबे वक्त बाद बॉलिवुट की कोई फिल्म साउथ की एक नहीं बलकि दो दो फिल्मों को परास्त करती दिखाई पड़ रही है वो बात अलग है कि IMDB की रेटिंग में कुछ मामले अलग है जिया दोस्तों बॉक्स और पर लंबे वक्त बाद बॉलिवुट की कोई फिल्म साउथ मूवी से आके निकलती दिखाई पड़ रही है साहित कपूर और कृति सैनन की फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलजा जिया जहां गोली की रप्तार से आगे बढ़ रही है तो ही साउथ की फिल्म लाल सलाम और इगल की कमाई ग्राफ तेजी से नीचे गया है UPI का दाएरा बढ़ गया है दो और देश करेंगे अब डिजिटल पेमेंट पीम मोदी करेंगे सुरुवात विदेसी मंतराल है कि मुताबि वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्ये सोमार को दुपहें एक बज़े स्रीलंका और मौरिसस की UPI सेवाओं और मौरिसस में रूपे कार्ड सेवाओं को सुरुभारम किया जाएगा स्रीलंका और मौरिसस यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस UPI सेवाओं की सुरुवात होगी सोमार को प्रदार मंतरी निरेन मोदी स्रीलंका की राश्पती रॉनियल विक्रम सिंगे और मौरिसस के प्रदार मंतरी प्रवींद जगरनात की मौजूदगी में मोबाइल आधारी डिजिटल पेमेंट सेवाओं को सुरुभारम करेंगे इसके लावा मौरिसस में रूपे कार्ड भी लॉन्च होगा तो एल्विस यादो का सक्स को थपर मारता वीडियो वाइरल हुआ है सोसल मीडिया पर फैंस ने बताई है जगरे की वज़ा दरसल दोस्तों आपको पताई है कि बिग बॉस ओर टीटी सीजन टू के विनर रहे यूटीबर एल्विस यादो नाम फिर एक बार सुर्कियों में आ गया है सोसल मीडियो पर एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें एल्विस यादो एक रिष्टोरेंट में बैठे एक सक्स को थपण मारते देखे जा सकते है हाला कि इस वीडियो में कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं हुई लेकिन सोसल मीडिया पर लोगों ने इस वीडियो को री सेर करना सुरू किया है वारल वीडियो को जैपूर का बताया जा रहा है एल्विस यादो ने उठाया इस सक्स पर हाथ आखिर क्यों इसको जा रहे है एक सोसल मीडिया पोस्ट में दावा किया गया है कि रेश्टरेंट में कुरसी पर बैठे सकने एल्विस यादो और उनकी परिवार के लिए अपसब्दों का इस्तिमाल किया था जिसके बाद सेलिब्रिटी यूटीबर अपना आपा खोद या उसर मीडिया यूजर ने लिखा एल्विस यादो के खिलाप फैलाए जा रहे है वीडियो का सच जा लिजे कोई हमारे परिवार को गालिया देकर हद पार कर जाए तो इस पर एक रियाक्षन तो बहुत जरूरी होता है वायो गोर्ड सिल्वर प्राइस के बारे में जाल लेते हैं 10 ग्राम सोने का रेट क्या है फटाफट से जाल लेते हैं आप यहाँ पर MP में रेट देख सकते हैं 5858C का मिलेका 10 ग्राम 22 करेट वाला और 24 करेट वाला 67720 का मिलेगा 36 गल का भी रेट देख पाएंगे आप साथी दिल्ली में सोने के दाम क्या है ये आप देख लीजे मुंबई में सोने के दाम क्या है? मुंबई में दोस्तों बता दे 22 करेट सोना 58,580 का और 24 करेट वाला 68,510 का मिलेगा वहीं अपने लखनों में क्या रेट है? जी या दोस्तों बता दे 22 करेट सोने का दाम 58,700 का है और 24 करेट वाला 68,640 का है तो आई यो यूपी वेदर अपडेट के बारे में जान लेते हैं क्योंकि आज साम से बिगड़ेगा यूपी का मौसम अगले तीन दिनों तक बारिस का पूरवा नुमान जताए गया है दोस्तो उत्तर प्रदेस में सो मार से ही मौसम में बदलाओ देखने को मिल रहा है अब पूरवन मान लखनों मौसम केंदर ने जारी किया है लखनों मौसम केंदर के मुताबिक 12, 13 और 14 फरवरी को उत्तर प्रदेश में बारिस होगी फिलाल मौसम आज साम तक बिगड़ेगा और 14 फरवरी तक मौसम इसी तरह से रहेगा मौसम केंदर के वरिष्ट वैग्यानिक मौहमद दानिस ने बताया कि अभी तक पूरे प्रदेश में पश्चिमी हवाय चल रही थी लेकिन अब पूरी हवाय चलेंगी जिससे मध्य प्रदेश में सटे हुए जीलों में बारिस हो सकती है जिसमें जालाउन, आगरा, इटावा, महोबा, बांदा, ललित, पुर्चितरकूर, प्रियागरा, जो मिर्जापुर सामिल है वोटसेयर पढ़ाने का अब गाउँ चली भाजपा जेपी नडड़ा आज वेस्ट यूपी सुरू करेंगे अभ्यान दोस्तो लोग सबा चुनाव में यूपी की सभी 80 सीटे जीतने का लक्ष लेकर चल रही भाजपा कोसिस इस चुनाव में अपना वोटसेयर बढ़ा कर एक क्याउन फिजदीक करीब करने की है इस लक्ष को पाने के लिए पार्टी गाउं गाउं जाएगी वाई दोस्तो किसानों के प्रदर्शन से पहले दिल्ली के बॉर्डर सील कर दिया गया है कॉमर्सिल वाहन पर भी रोक लगा दी गई है घर से निकलने पहले आप देख लीजे एडवाईजरी दोस्तो दिल्ली में 13 फरूरी को किसानों के प्रस्तावित आंदोलन को देखते हुए दिल्ली के बॉर्डर को सील कर दिया गया है दिल्ली पुलिस ने हर्याना के 60 इलाकों में एतियातन धारा 144 लाग हुगर दिया है दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने किसानों को एकत्रित होने के मद्य नज़र ट्रैफिक एडवाईजरी भी जारी कर दी है आपको दादे बड़ी संख्यम उत्तर प्रदिस हरियारा पंजाब के किसानों के दिल्ली पहुचने का अनुमान है कॉमर्सियल वाहनों पर कहां कहां रोक लगी है सिंग बार्डर पर सोमार से कॉमर्सियल वहिकल पर आवाजाही पर प्रजबंदित कर दिया गया है मंगलवार को बार्डर को पुरी तरह से सील कर दिया गया है गाजियाबाद से दिल्ली आने के लिए कौन कौन सा रास्ता ठीक रहेगा गाजियाबाद से गाजीपूर बॉर्डर के रास्ते दिल्ली जाने वाले लोगों को महराजपूर बॉर्डर या फिर अपसरा बॉर्डर के रास्ते दिल्ली में प्रविश करना होगा इसके बाद भी अक्षर धाम, गीता, कालोनी, पुस्ता रोड, मदर डेरी रोड और चौदरी चरण सिंग मार्ग होते हुए आग एक तरफ जा सकते हैं वैहर जिले में होगा भूमी पूजन समारो 10 करोण निवेस वाले उध्यमी होंगे महमान दोस्तो उत्ता प्रदेश के पृत्येक जिले में 19 परवरी को भूमी पूजन कर समारो आयुजन किया जाएगा इसमें 10 करोण रुपए तक निवेस करने के लिए उध्यमियों को आमंत्र टिया गया है इस संबन में आवे स्थापना और आध्योगी विकास आयुक्त मरोज कुमार सिंग ने सभी मंडला युक्तो और जिला दिकारी को निर्देश जारी किया है वही दोस्तो माग मेला में हुआ है पहला संत समेलन बोले हिंदूओं को सोपिक ज्यानवाफी मंदिर और स्रीकिष्ण जनभूमी अकिल भारती संत समिति के महामंत्र जीतिंद्रा नंस सरसुती ने कहा कि हमारा आयुध्या मत्रवा कासी को लेकर एक ही संकल्प था संतो ने हमेस्ता तीनो आराधन एस्थल मांगा था स्रीराम जनभूमी के बाद अब कासी और मत्रा चाहिए तो आवास योजना के लिए के बड़ा अपडेट आ गया है गरीवों को आसियाना देने के लिए यूपी के जीले में सबसे आगे है इनका सबसे खराब रिकॉर्ड है एम आवास योजना में गरीवों को आस्याना देने में उत्तर प्रदेश काफी तेजी से काम कर रहा है। नोईटा और गार्जयाबान में तो अपना 100 फिजदी टार्गेट पी पूरा कर लिया गया है जब कि मत्रों बंदायों के रिकार्ड सबसे खराब है। सो दोस्तों यह कुछ अपडेट था यह कुछ जानकारी सी जो आपके साथ सेयर की गई है। मिलते हैं नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में वीडियो को लाइक करके जाएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद।